सतना में लाडली बहना योजना को लेकर बड़ी गफलत सामने आई है। जनसुनवाई के दरमियान कुछ महिलाएँ कलेक्टर अनुराग वर्मा के समक्ष पहुँची और शिकायत की कि लाडली बहना योजना के तहत उनके मोबाइल पर एक हजार रुपये जमा होने का संदेश तो आया, मगर जिस बैंक अकाउंट में ये राशि आई उस बैंक में तो खाता ही नहीं खुलवाया कभी। इस पर कलेक्टर ने स्थानीय सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया में जाँच करवाई तो पता चला कि ये खाते गुरुग्राम के सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया की ब्रांच में खोले गए हैं। इस तरह से एक और नए तरीके के फर्जीवाड़े का खुलासा हुआ है। दरअसल गुरुग्राम की एजुकेशन एम्प्लॉयमेंट फाउंडेशन नाम की कंपनी ने नवंबर 2015 में सतना में प्रधानमंत्री कौशल विकास केंद्र खोला। उद्घाटन सांसद गणेश सिंह ने किया था। फाउंडेशन ने महिलाओं और पुरुषों से सिलाई प्रशिक्षण, मुर्गी पालन और बम्बू प्रोजेक्ट के तहत प्रशिक्षण देने के नाम पर करीब 2200 प्रशिक्षार्थियों का पंजीयन किया था, जिसमें अकेले सिलाई प्रशिक्षण के लिए 420 महिलाएँ शामिल रहीं। सभी 2200 प्रशिक्षार्थियों से दो दो फोटो और उनके आधार कार्ड की फोटोकॉपी ली गई। एजुकेशन एम्प्लॉयमेंट फाउंडेशन ने फर्जी तरीके से सभी प्रशिक्षणार्थियों के गुरुग्राम स्थित सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया में खाते खुलवा लिए। इतना ही नहीं, सभी के एटीएम भी बनवा लिए गए। कौशल प्रशिक्षण के लिए केंद्र सरकार ने फाउंडेशन को प्रति प्रशिक्षणार्थी दस हजार रुपये दिए, जिसमें नौ हजार फाउंडेशन के लिए और एक एक हजार रुपये प्रशिक्षणार्थी को देना था, मगर उन्हें एक पाई भी नहीं मिली और पूरी रकम एजुकेशन एम्प्लॉयमेंट फाउंडेशन डकार गया। इस फर्जीवाड़े की भनक महिलाओं को नहीं लगी। लाडली बहना योजना के तहत पीड़ित महिलाओं ने अलग अलग बैंकों के अपने खाता नंबर दिए। सरकार ने जब राशि डाली तो महिलाएँ अपने मोबाइल का मैसेज देखकर दंग रह गईं कि जिस बैंक का उन्हें कभी अकाउंट ही नहीं खुलवाया, वहां ये राशि कैसे जमा हो गई। जानकारी ली गई तो प्रधानमंत्री कौशल विकास केंद्र के नाम पर किए गए करीब दो करोड़ बीस लाख रुपए के फर्जीवाड़े का पता चला। अब लाडली बहना योजना की राशि कितनी महिलाओं के गुरुग्राम के बैंक अकाउंट में पहुँची, ये कह पाना मुश्किल है, क्योंकि प्रशासन को उन्हीं खातों के बारे में जानकारी हो रही है जो महिलाएँ शिकायत लेकर कलेक्ट्रेट पहुँच रही हैं।
सर, ये 2015 में आ, ये प्रधानमंत्री कौशल विकास के लिए कंपनी आई थी गुड़गांव से, एजुकेशन फॉर एम्प्लॉयमेंट फाउंडेशन। उन्होंने प्रशिक्षण केंद्र के लिए मेरे से सांसद जी के कार्यालय में बात की थी। मुझे ट्रेनिंग प्रोवाइडर बनाया गया था। प्रशिक्षण के लिए केंद्र के लिए ऑफिस खोला गया था चित्रकूट चैरिटेबल हॉस्पिटल में, नीचे का नीचे ऑफिस था इसका। इसके बाद इन लोगों का प्रशिक्षण के लिए सिलाई सेंटर के लिए 420 महिलाएँ थी, जिनसे दो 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 फोटो और आधार कार्ड लिया गया था। प्रशिक्षण केंद्र एक महीने केंद्र में एक महीने प्रशिक्षण चला। इसके बाद ये था कि इनका डिप्लोमा आएगा और सिलाई मशीन इनको दी जाएगी। इनको कुछ भी नहीं दिया गया। पता चला लास्ट में कि इनका फर्जी अकाउंट, इनका साइन भी नहीं है और फर्जी साइन करके अकाउंट खोल दिया गया।
खोला गया?
गुड़गांव दिल्ली में।
तो फिर ये कुछ पैसा भी मिलना था कौशल विकास में,
इनको कंपनी तो ये बात पहले से ये तय था कि एक हज़ार रुपये महिलाओं के अकाउंट में रहेगा, नौ हज़ार कंपनी का प्लस जो भी खर्च उसमें हो रहा है वो नौ हज़ार में वो किया जाएगा। लेकिन उसने दस की दस हज़ार रुपये पूरा निकाल लिया,
वो पैसा भी नहीं मिला।
वो भी नहीं मिला।
ऐसे कितने लोग थे जिनका पैसा नहीं?
बाईस सौ लोग ऐसे थे कि जिनका अकाउंट खुला हुआ है।
क्या बताएँ सर, हम लोग तो इतना परेशान इस अकाउंट में हुए, फर्जीवाड़ा जो हम लोग के साथ हुआ है। ये जब हमारे मैसेज आए, पहले तो हम सोचे कि पैसा ही हम लोग में नहीं डाला गया है। फिर जब मैसेज आया तो उसमें देखे सेंटर बैंक का है। जब जहाँ हम कभी खाते नहीं खुलवाए तो उस बैंक में पैसा आया कैसे? हम तो उस बैंक का पैसा वो दिए ही नहीं थे अकाउंट नंबर, बड़ौदा बैंक का दिए थे। तो उसमें तो जब वहाँ जाके देखे तो बोले कि आपका अकाउंट पैसा इसमें है। तो अब हम कहें कि इसको निकालने के लिए कहें कि वो आपको स्टाम्प कर, करना पड़ेगा, गुड़गांव जाना पड़ेगा, आपको दिल्ली में खाता खुला, इस तरह बोले उन लोग। अब वो मांग रहे हैं, अब हम लोग कलेक्टर के पास गए, आवेदन लगाए, तो उन्होंने फिर बैंक वालों को कहा है कि भाई इनका काम जल्दी किया जाए। अब हम लोग को तो पता ही नहीं था सर।
कोई कौशल विकास केंद्र में आपने वो किया था?
हाँ, कौशल विकास केंद्र में हम लोग सिलाई सेंटर के लिए वहाँ किए रहे हैं कि डिप्लोमा मिलेगा, सिलाई मशीन मिलेगी, पैसा भी मिलेगा। तो वहाँ वहाँ तो मिलना का जो अपना जो भी रहा वो सो चला गया, ज़रूरत में पैसे ही नहीं निकल रहे।
जब ये लाडली बहना वाला आया तो हम पता लगाए बैंक में तो बोले कि आपके पैसा तो दिल्ली गुड़गाँव में जा रहा है। ये न एक हज़ार आता ना मेरे को पता चलता।
तो गुड़गांव में क्या आपने खाता खुलवाया था क्या?
नहीं, मैं सिलाई में केवल दो फ़ोटो और वो सिलाई में दिए थे बस आधार कार्ड। न पिन कार्ड, न आधार कार्ड, न कोई लगा, आधार कार्ड केवल लगा था। वैसे का तो कोई खाता नहीं खुलता बिना पिन कार्ड के, वो पता नहीं कैसे खाता खोल लिया दिल्ली में।
तो आप सिलाई में भी एक हज़ार रुपये मिलता है, वो मिला आपको?
हमको कुछ नहीं मिला, ये लाडली बहना वाला भर सर आया।
अभी।
हम लोगों को क्या कौशल विकास केंद्र के थ्रू हमने सिलाई का फॉर्म डाला था, तो हमें तो इसके बारे में कुछ भी पता नहीं था कि हमारा अकाउंट सेंट्रल बैंक में भी है कोई। लेकिन जब ये लाडली योजना का हमारे पास मैसेज आया कि आपका पैसा जो है वो सेंट्रल बैंक के अकाउंट में ट्रांसफ़र हो गया है, तो इसके बाद हम लोगों को जानकारी मिली कि हमारा कोई सा अकाउंट भी जो है वो सेंट्रल बैंक में। तो हम लोग पहले बैंक में गए, तो बैंक वाले से हमने पूछा कि सर हमारा अकाउंट बता रहे सेंट्रल बैंक में है, तो सर इसकी डिटेल दे दीजिए। तो उन्होंने बोला कि आपकी पहले मैं आप यहाँ पे आपने अकाउंट खुलवाया इसके पहले? हमने कहा सर हमने तो नहीं खुलवाया, लेकिन हमारे पास जो मैसेज आया है आप ये मोबाइल पे देख लीजिए, तो इसके थ्रू आप हमें बता दीजिए। तो उन्होंने बोला कि आपका अकाउंट ये गुड़गांव नोएडा में खुला हुआ है। तो हमने कहा सर हम तो कभी नोएडा गए ही नहीं हैं, तो कैसे खुला? तो उन्होंने बोला आपने कौशल विकास केंद्र से कुछ फॉर्म डाले थे। हमने कहा सर सिलाई का फॉर्म हमने डाला था सिलाई कढ़ाई सीखने के लिए।
उसके थ्रू हमारा फॉर्म ये गया तो बोले उसी के उससे आपका ये खाता गुड़गांव में खुला है, तो आपको गुड़गांव जाना पड़ेगा। तो हमने बोला कि सर हम गुड़गांव जाएंगे, हमारे पास जो ये एक हज़ार रुपये आ रहे हैं, हम इसको इसके उसमें हम वहाँ पे कहाँ जा सकते हैं और हमें इसके बारे में कुछ मालूम भी नहीं, हम वहाँ पे गुड़गांव में कहाँ जाके ढूंढेंगे और हम अकेले नहीं, हम कितनी सारी महिलाएं ऐसे जुड़े हुए हैं इसमें।
देखिए, लाडली बहना योजना जो मध्य प्रदेश शासन ने शुरू की है, इस योजना के तहत हम किसी भी आवेदक से जब भी उनका पंजीकरण कराया गया था तो हम किसी भी हितग्राही से कोई बैंक अकाउंट या कोई डिटेल्स नहीं लेते हैं। केवल समग्र का जो डेटा रहता है उसके आधार पर पंजीकरण होता है और समग्र से ई के वाई सी करानी होती है और आधार बेस्ड है और जो भी अकाउंट आपका आधार बेस्ड रहेगा, डी बी टी रहेगी, उसमें ऑटोमेटिकली ये राशि एन पी सी आई के माध्यम से आपके खाते में फ़्लो हो जाएगी। कुछ महिलाएं हमारे पास आई थी, उनका ये कहना था कि उनकी मोबाइल में मैसेज आया है राशि प्राप्त होने का, और उसके बाद उन्होंने जब उस मैसेज के आधार पर संपर्क किया तो उनका ये कहना था कि ये सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया के खाते में पैसे गई है और ये यहाँ का नहीं होके गुरुग्राम का बता रहा है। फिर उन महिलाओं से हम लोगों ने बातचीत की तो उन्होंने ये कहा कि छः से सात वर्ष पहले उन्होंने पीएम कौशल की ट्रेनिंग प्रोग्राम्स के सिलसिले में एसएचजी के तहत उन्होंने अपने खाता का खाता के लिए और कुछ आधार और पैन कार्ड उन्होंने उस प्रोग्राम्स के लिए शेयर किया था। तो चूँकि ये लाडली बहना योजना पूर्ण तरीके से काफ़ी ट्रांसपेरेंट है और इस योजना में जो खाते रहते हैं और जिनका डीबीटी रहता है उसमें पैसा फ्लो होता है और ये मैसेज उन्हीं के खाते में आया है, तो ये किसी प्रकार का फ्रॉड या किसी प्रकार की इसमें गफलत वाली बात नहीं है। केवल ये है कि उनका, उन महिलाओं का खाता सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया में जो यहाँ का होकर नहीं है, बाहर है। उनकी सुविधाओं के लिए हम लोगों ने एलडीएम महोदय से और संबंधित सेंट्रल बैंक के मैनेजर साहब से भी बात की है और संबंधित महिलाएं अपने उस खाते को बड़े आसानी के साथ वहाँ से सतना जिला में ट्रांसफ़र करा सकती हैं।